इक्के ने सब कुछ तयार कर लिया था और समराट की आग्या के इंतजार में था। समराट ने ये सुना तो एक ठंडी मुस्कान दी। जबसे इक्के ने राजकुमारी के साथ सौधा किया समराट को लगा कि वह साधारन नहीं है। यहां तक कि किसी भयंकर खतरनाक पशु संक कराया जाए। वहीं सरल राजकुमारी अपनी जगह बदलना चाहती थी। वह अपने मित्र बेलियन के साथ इस शिकार प्रतियोगिता को देखना चाहती थी। जब महाराट ने यह सुना तो अचानक नाराज हो गई। समराट ने वास्तव में उसके लिए अपवाद के उसने ठुड़ी पर हाथ रखते हुए हलकी सी हसी दी। लेकिन महारानी ने जो कहा वह गलत नहीं था। राजगराने के लोग कहीं भी हो उन पर सबकी नजरे होती है। इसलिए तुम्हारे लिए अलग से सीट तयार की है तुम वहीं अपने दोस्तों के साथ मज़ती करो। उसने ये इंतिजाम केवल इसलिए किया क्योंकि इके ने कहा था कि राजकुमारी को उसी जगह बैठाना है जो उसने तयार की है। खुशी से जूमती लिखी आभार वेक्त कर तुरंत ही बेलियन को ढूनने निकल पड़ी लेकिन उसके पीछे हमेशा एक परचाई सी लगी मैंने अपने भाई को पहले ही बता दिया है कि मैं अपनी सुरक्षा खुद कर सकती हूँ मुझे किसी सुरक्षा की आवश्यक्ता नहीं है तुरंत मेरी नजरों से ओजल हो जाओ। मजबूर आदेश से उसके साथ आई शूरवीर ने मन में सोचा कि भाई बेहन दोनों की स् इतनी मिलती जुलती हो सकती है। जैसे ही खतरनाक राजकुमारी ने पलटकर बैलियन को देखा उसका मन पल भर में बदल गया और उसने खुशी से चिलाते हुए कहा बैलियन जो उसे ढून रहा था। बैलियन ने भी जब लेखी को देखा तो खुशी से आगे बढ़ते एक कदम लिया तो उसे अपने चेहरे पर एक हल्की सी हवा महसूस हुई हवा में एक हल्की और निराकार आह की ध्वनी गूंज उठी कोई नहीं था सिर्फ बुडंध ने उल्जन में पूछा कि वह इतनी देर से क्या देख रहा था। तब ही बैलियान को पता चला कि अभी जो कुछ हुआ वक्यवल वहीं देख सकता था। उसके मन में भारे बोज्श था। ये समझ में नहीं आ रहा था कि वह व्यक्ति उसे कैसे जानता था। बैलियान समझ नहीं पा रहा था कि क्या हो रहा है। उसने चुपचाब जवाब दिया कि वह पूर्व की ओर से जंगल से आ रहा है ड्यूक का चेहरा और गंभीर हो गया और उसने बेलियान को मंच पर जाने की हिदायत दी जबकि वह खुद जंगल की तरफ जाकर मामले की जाच करना चाह रहा था बेलियान कौन है? बेलियान की मान ने अपनी बेटी के लिए एक गहना बनाया था इससे पहले की वह गुजर गई अगर बेलियान के पास उनके जैसी शक्ती होती तो वह इस गहने का उप्योग कर सकती थी उस समय मारिया की शक्ती बेलियान के लिए उप्योग ही हो सकती थी अपने प्रिय पिता को अपनी ही आँखों के सामने खुद को नुकसान पहुँचाते देख बेलियन भै से सफेद पढ़ गई और उसने अपना मुह कसकर बंद कर लिया लेकिन योमिंग उंगलियों के बीच से लगातार बह रहा था ड्यूक अंगूठी की ताकत के तहट दर्द से जूरते हुए सिर्फ यह चाता था कि वह बेलियान के सामने राक्षस न बने समराट ने लगभग पागलपन भड़े तरीके से चिलाते हुए कहा विरोध मत करो मेरे हाथ की अंगूठी से निकली विशाल उर्जा के आगे जुक जाओ इस खिंचाओ में ड्यूक दर्दनाक चिलाया क्योंकि ठंडी और दुष्ट शक्ती ने आखिरकार पूरी तरह से उनके होश को ढख लिया जब मूसलाधार बारिश से ड्यूक पूरी तरह भीग गया और धीरे धीरे अपना सिर उठाया तो उसकी निर्मल नीली आखों में अशुब आग की एक परत आ गई थी वह खोशी-खोशी ड्यूक को सबसे उच्चादेश देने का आनंद ले रहा था ड्यूक का खुनी खंजट धीरे धीरे बेलियन की दिशा में मुर गया गहरे लाल आंखों में न पहचान पाने वाला उत्सा और खुन की प्यास थी जो बहतरीन गुस्से के साथ बेलियन की आंखें डर से बड़ी कर देती थी पापा क्या वर सच में मुझे मार देंगे यही वह राक्षस शब्द है जो मा बोलती थी और यह बेलियन के दिमाग में गहरे से अंकित हो गया ड्यूक ने पहले ही खंजर उठाया था लेकिन सुनेहरा प्रकाश समय पर बेलियन के सामने आ गया और सेनिक ने पूरी ताकत लगा कर आखिरकार खुद को छुडा लिया ड्यूक का हमला मम्मी और पापा के लिए मेरा अस्तित्व ही सुरक्षा है लेकिन बेलियन कैसे ड्यूक को छोड़ सकता है आदमी पीछे मुड़ा और जोड़ से डाटा क्या तुम अभी तक नहीं समझे वो जिस हाल में अभी है वह अपनी जिन्दगी में कभी नहीं चाहता था कि तुम उसे इस रूप में देखो इस चानलेवा पीछा करने की छवी में बेलियन ने मौका पाकर पूझा क्या आप मेरे पापा के दोस्त हैं? तब इनको मानो कोई मजाग सुनाई हजीबो करीब रेगिस के दोस्त कैसे हो सकते हैं? मैं तुम्हारी मा मारिया का दोस्त हूँ आदमी उसे दर्शक दीरखा के प्रवेश्ट वार तक ले गया यहां पर अन्य लोग देख रहे हैं इसलिए चाहे वह समराठ ही क्यो नहों वह उस पर हाथ नहीं उठा सकता बेलियान चिंतित था लेकिन उसने कुछ कहने से पहले ही बूढ़े ने उसे रोक दिया मुझे पता है कि तुम्हारे मन में कई सवाल हैं लेकिन ज्यादा समय नहीं लगेगा एक चमक के बाद वह आदमी उसके सामने फिर से गायब हो गया और यहां लीची भी हर जगह बेलियान के निशान खोज रहा था अचानक बेलियन को सिर से पाव तक भीगा हुआ और उदास देखकर वह बहुत चिंतित होकर उसकी ओर दोड़ा और बेलियन का हाथ पकड़ लिया पूछा क्या बात है इसी बीच मैक्स भी बड़ी हड़़ी में आया और घोड़े से उतर कर उनकी ओर बढ़ने लगा मैक्स को देखकर बेलियन ने मानो अपनी आखिरी चिंता भी छोड़ दी आंसों से भरी आखों से बेलियन ने विंति की मैक्स खृपया मेरी मदद करो किसी को नहीं पता था कि जानलेवा खत्रा धीरे धीरे करीब आ रहा रहा था रहा की गई दानव जानवर दोनों की ओर दहारते हुए दोड़ी और मैक्स इतनी दूरी पर थे कि रोक नहीं सके जीवन मरन के बीच पेलियन ने लिखी को धक्का दिया और खुद दानव के विशाल खुले जबड़े का सामना करने के लिए खड़ा हो गया भयानक प्राणी की दुरगंध आगे की ओर बढ़ी मानो उसे एक ही बार में निगलने वाली हो कुछ दूरी पर मैक्स ने दिल दहला देने वाली गर्जना की मरने की इच्छा तीवरता से जल उठी मृत्यू के कगार पर उसके दिमाग में सभी सुन्दर चित्र एक के बाद एक दिखाई दिये उसके सबसे प्रीय परिवार और दोस्तों को वह बिल्कुल भी नहीं छोड़ सकता जीवन और मित्यू के बीच खड़े बैलिया ने राजकुमारी की रक्षा करने का निर्ना इलिया उसने सोचा कि शायद यही उसका अंत है और उसने मजबूरी में अपनी आँखी बंद कर ली उसने मन ही मन मैक्स से माफी मांगी क्योंकि अगर वह मर गया तो मैक्स निश्चित रूप से बहुत दुखी और अकेला हो जाएगा पच्तावा और अफसोस उसके दिल में गूंज रहे थे कि उसे कभी भी यहा एहसास नहीं हुआ कि ड्यूग को कितनी पीडा सहनी पड़ी है उपस्थित सभी लोग भयभीत होकर नाचने लगे इस सामराज्य की राजकुमारी से अचानक एक चमकती हुई रोशनी निकलने लगी और फिर एक शक्तिशाली जादोई ताकत आकाश की ओर बढ़ी उस क्षण में उसने एक इच्छा मांगी चाहे भगवान हो या दानव उसने अनुरोध किया कि समय थोड़ी देर के लिए रुख जाए ऐसा लगा मानू हवा वाकई उस क्षण में स्थिर हो गई हो और राक्षस का विशाल खतरनाक मुह अचानक रुख गया इसी एक क्षण में मैक्स ने मौका पकड़ लिया और बेलियन को किनारे पर खीच लिया हवा का प्रवाह सामान्य हो गया और लोग घबरा कर चारों ओर बिखर गये और जादोई जानवर खाली स्थान पर जपड़ा मौत के मुह से बचा बेलियन अभी भी थोड़ा स्थब्द था तभी आदमी ने उसे मजबूती से गले लगा लिया मानो डर रहा हो कि अगले ही पल वह उसे खो देगा और डर से बड़बडाने लगा अगर तुम्हें कुछ हो गया तो पेलियन ने उसकी आवाज में रुलाई की ध्वानी सुनी और हालां कि उसका दिमाग अब भी खाली था फिर भी वह अनायास ही उसे सांत्वना देने लगा अभी जीवित हूँ सब ठीक है संकट हर जगा है दोनों के पास अपने भावनाएं व्यक्त करने का समय नहीं है होश में आए लीची भी रोते हुए चिलाए तुमने मुझे डरा दिया तुमने मुझे बचाने के लिए ऐसा कैसे कर सकते हो बहलेन ने हडबडाहट में उससे माफी मागी यह सब उसकी स्वाभाविक प्रवृत्ती थी लीची जिसने कभी इस तरह की सुरक्षा नहीं देखी थी आगे की सिस्कियों में कहा आगे से ऐसा मत करो बेलियान तुम बिल्कुल मर नहीं सकते मैं इसकी इजाज़त नहीं दूगी पीछे का राक्षस अभी भी लिखी को घूर रहा था और दोनों डर से अपनी आँखें बड़ी कर रहे थे बेलियन समझ नहीं पाया कि अपने आँख को रोकने के लिए उनकी स्थिती के बारे में वे अभी तक नहीं समझ पाये थे कि राक्षस की शेंग कोलन का कारण क्या है दूसरी तरफ से उस पर फिर से क्रूरता से हमला किया गया नैक्स ने गुस्से में एक जोरदार चीख के साथ विक्टर को बुलाया बुलावे पर विक्टर तुरंथ प्रकट हुआ ठकराहट की गर्जना के बीच अपने आपको दिड़ता से विरोध करता हुआ आम तोर पर लापरवाह रहने वाले विक्टर के चहरे पर इस समय एक अनोखा भाव दिखाई दे रहा था खृपया मेरे पीछे खड़ी रहे राजकुमारी लेजी हैरान होकर उनकी पीट को देख रही थी राक्षस उत्तेजित हो गया और हवा के साथ उसके शरीर का आकार कई गुना बढ़ गया उसकी उंगलियां ठंडे प्रकाश के साथ चमकती भयानक ताकत बन गए पहले से भी ज्याता खतरनाक हो गया है मैक्स और विक्टर ने मिलकर राक्षस पर हमला किया लेकी अपने हाथों को देख रहा था और याद करने की कोशिश कर रहा था कि अभी अभी समय कैसे रुख गया था क्या वो जादू था मैक्स और विक्टर पहले ही युद्ध में शामिल हो चुके थे आदमी ने अपने फुर्तीले शरीर से राक्षस के विशाल शरीर पर छलांग लगाई और अपनी धारदार तलवार से उसे भेद दिया और मौत के डर ने उसे केवल कांपते हुए अपने आपको छुपाना पड़ा आँखों के पास पहले से ही गुझ उठी थी लेकिन यह तो राक्षस का दर्द से भरा गर्जन था बेलियान ने घबरा कर धीरे से आँखें खोल ली और एक परचित उची आकरती उसके सामने उभराई उस आदमी के शरीर पर कुछ अजीब नीली आग जल रही थी पीला लौ उचाई से नीचे की और राक्षस को रौन रही थी और उसके हाथ में तलवार से ताजा खून टपक रहा था उलजी हुई जादूई शक्ती और तिर्ची हवाएं इस पल में निशिध बन गई भले ही आदमी की आँखें विचित्र रूप से दोहरी थी बेलियन का दिल का डर समुद्र की लहरों की तरह दूर हो गया इकल गए और वह रोता हुआ उनके गले लग गया लेकिन ड्यूक के दिमाग में अचानक एक शैतानी आवाज गूंज उठी यह कितना भावक पुनर मिलन है यह आह जैसे उन्हें चूग गई ड्यूक महुद्य का चेहरा अचानक बदल गया और उन्होंने बेरहमी से बेलियन का हाथ जरक दिया बेलियन का दिल तेजी से धरकने लगा जब उसने देखा कि उसके पिता की आँखें फिर से खतरनाक लाल हो गई है वह मानु किसी खतरनाक जानवर की नजर में भसे शिकार कितरा था उसकी ठंडी और निर्दय निगाहों के तहट पेरियान बिलकुल भी हिलने की हिम्मत नहीं कर पाया पेरियान के चेहरे पर बेहचक डर देखकर ट्यूक साहब फिर से संगश करने लगे उनका सिर दर्द से फढ़ा जा रहा था और वहाँ खुद को नियंतरित करने की पूरी कोशिश कर रहे थे तब ही अचानक उनकी पीट के पीछे से तालियों के आवास गुँझ गई और एक और शांदार तृष्चे का जन्वर कर दोक्ते हैं जाक अलब है दो खो हूब है कर दोन को खो जाण हमना how कर दालियों क्या जोटर देस है झाल उन्स के इंप एमन को आईन कि ईच करभा बोटे किस धर बाल कि अवर विलन जल। कंई एक प्रथय करें कि झाल करते हैं! में आप आप अप सेवह से लाइब जरे लाइब एंग झाल फिर उब जाइब एंग जाइब एंग झाल जाइब एंग, झाल आप एंग। आए sprचिए नजयार ये नाओ किया नाओ किया नाओ किया ने उड़ुग किया ये नाओ किया नाओ है नही है मेंगे जार्णट कि वार्णSt घ noi कि सungह कि वुमिये नही पार। से लίड कशे हैं कि डारारauthंग जाराइब। ग्रिरस सेफटरें है जिह मेझ घर अजैसित बरह education जैजör है है जिर एक है पुरिण सेथिस्टा废 पिलनगा नासर फिलन जार हैंगे एड़की है कर दो तो बखितेछ ऍसेथित कि अद्वर्वा पारी और्याओ भूश्फर आवार, बिट रेलिटSu न दो प्रूब रेलियुटन, यहां कि अवस्टार प्रूब जो ग बविजित के चीजिए न अवस्ते पार दोस्टार में कि अवस्ते हैं, यहां ठूस क्यों है, यहां डेलिटू विखने हैं, यहां यह पीजिस करेंगा गग साथं कि शहते हैं टेंरλέग इसके छोग ओनाव सफेल र Sounds कि अर्ड़ स 99 आर हम रेंख भाडन न तो आर आर हैं कर दो दो ऑन को भीड़ दोडं़ दो 35-00 कि अफिर कम कर दो दो कर दो फिर खर जब और गान्ट गर सकते हो कर दो झाल टो गाल गाता है झाल सकते हैं चाहँ कर दोगा तो गाल गाल सकते हैं.